सभी सरकारी हेल्थ सेंटरों में मिलेगी टेस्ट की सुविधा 212 नहीं, नए साल से 450 तरह के टेस्ट फ्री विशेष संवाददाता, नई दिल्ली मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली की जनता को नए साल का तोहफा देते हुए सभी सरकारी अस्पतालों, पॉलीक्लिनिक्स, डिस्पेंसरियों और मोहल्ला क्लीनिकों में 450 तरह के टेस्ट मुफ्त उपलब्ध कराने का निर्णय लिया है। आम लोग एक जनवरी फ्री उपलब्ध कराने के उद्देश्य से दिल्ली सरकार ने इस संबंध 2023 से इस सुविधा का लाभ उठा सकेंगे। जनता को बेहतरीन स्वास्थ्य सुविधाएं में एक प्रस्ताव जिसे मंगलवार को सीएम ने मंजूरी दे दी। दिल्ली सरकार 522 मोहल्ला क्लीनिक, 4 पॉलीक्लिनिक और 201 डिस्पेंसरियां चला रही हैं। अभी तक दिल्ली के सरकारी अस्पतालों, पॉलीक्लिनिकों और मोहल्ला क्लीनिकों में 212 तरह के टेस्ट मुफ्त किए जा रहे थे। दिल्ली सरकार ने महंगाई से जूझ रही जनता को राहत देते हुए अब इन मुफ्त टेस्ट की संख्या को बढ़ाकर 450 कर दिया है। अरविंद केजरीवाल ने मंगलवार को एक ट्वीट के जरिए इस बारे में जानकारी देते हुए कहा कि सभी लोगों को अच्छी गुणवत्ता की स्वास्थ्य सुविधाएं और अच्छी शिक्षा प्रदान करना हमारा मिशन है। स्वास्थ्य नहीं उठा सकते। दिल्ली सरकार के इस सेवाएं बहुत महंगी हो गई हैं। बहुत से लोग निजी अस्पतालों में इलाज का खर्च कदम से ऐसे सभी लोगों को मदद मिलेगी। दिल्ली सरकार के स्वास्थ्य विभाग के प्रस्ताव को सीएम केजरीवाल ने दी मंजूरी। इस संबंध में दिल्ली सरकार की तरफ से जारी एक बयान में कहा गया कि सरकार का प्रयास है कि हर तबके के लोगों को सरकारी और मोहल्ला क्लीनिकों में गुणवत्तायुक्त स्वास्थ्य सुविधाएं निःशुल्क उपलब्ध हों, ताकि आर्थिक तंगी से जूझ रहे लोगों को थोड़ी राहत मिल सके। प्राइवेट अस्पतालों में इलाज इतना महंगा हो गया है कि एक आम आदमी वहां अपना इलाज कराने में असमर्थ महसूस करता है। उसी को ध्यान में रखते हुए मुफ्त टेस्ट की संख्या बढ़ाकर अस्पतालों, पॉलीक्लिनिकों लगभग दोगुनी कर दी गई है। मुख्यमंत्री ने इसे गंभीरता से लेते हुए अब में 250 से अधिक टेस्ट मुफ्त किए जा रहे थे। बाकी के टेस्ट कराने के लिए लोगों को अभी भी निजी अस्पतालों में जाना पड़ता था और महंगे टेस्ट कराने पड़ते थे। सभी सरकारी अस्पतालों, पॉलीक्लिनिकों, मोहल्ला क्लिनिकों और मोबाइल हेल्थ डिस्पेंसरियों में मुफ्त टेस्ट की सुविधा को बढ़ाने का फैसला किया। स्वास्थ्य विभाग के प्रस्ताव को सीएम की मंजूरी मिलने के बाद अब इन जगहों पर 45 तरह के टेस्ट मुफ्त में कराए जा सकेंगे। दिल्ली सरकार ने कुछ प्राइवेट लैब्स के भी भागीदारी की है, जो अधिकारियों अनुमोदित मानक संचालन प्रक्रियाओं के अनुसार टेस्ट और सैंपल कलेक्शन क्लिनिक, चार एमएमसी, इक्कीस पॉलीक्लिनिक को सुनिश्चित करेगी। वर्तमान में दिल्ली सरकार 522 आम आदमी मोहल्ला और 201 डिस्पेंसरियां चला रही हैं। दिल्ली सरकार ने पहले से ही अपने साथ सभी अस्पतालों, पॉलीक्लिनिकों और द्वारा मोहल्ला क्लिनिकों में सभी लोगों के लिए सारे टेस्ट, दवाएं और ऑपरेशन की सुविधा मुफ्त की हुई है। मोहल्ला क्लिनिकों में 212 प्रकार के टेस्ट और कुछ सरकारी अस्पतालों और सुपर स्पेशलिटी क्लिनिकों।